हेलो बच्चों, तो आज हम शुरू करते हैं अपनी नया चैप्टर जिसका नाम है त्रिभुज की सर्वांग समता। ये हमारा चैप्टर जो है वो सेवेंथ है, एक्सरसाइज है हमारी 7.1। तो पहला क्वेश्चन जो है वो हमसे क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों को पूरा कीजिए। तो कुछ हमारे फिलिंग दी ब्लैंक्स दिए गए हैं, इनमें जो प्रॉपर वर्ड होगा वो हमको भरना होगा। जैसे कि ए वाला पॉइंट जो है वो हमसे कह रहा है दो रेखाखंड सर्वांगसम होते हैं यदि, ठीक है, वो हमारे कोई हमारी दो रेखाखंड दिए गए, ठीक है, हमारे कोई दो रेखाखंड हैं, ये सर्वांगसम कब होंगे? जैसे कि ये दो हमारे रेखाखंड हैं, ठीक है, ये हमारे सर्वांगसम कब कहलाएंगे? भाई ये हमारे सर्वांगसम तभी कहलाएंगे जब इन दोनों की जो लंबाई है वो समान होगी। अगर लंबाई हमारी अलग हुई अलग हुई तो इसका मतलब ये सर्वांगसम नहीं होंगे। तो इसका मतलब हमारा यहाँ पे आंसर क्या भरा जाना चाहिए, तो हमारा यहाँ पे आंसर भरा जाना चाहिए यदि दोनों की लंबाई समान हो, ठीक है, ये हमारा भर दिया जाएगा। अब दूसरा पॉइंट जो है उसमें कह रहा है दो सर्वांगसम कोणों में से एक की माप 70 है और दूसरे कोण की माप बतानी है। मतलब दो कोण हमारे दिए गए हैं, एक ये और ये ये, दोनों ही सर्वांगसम है। सर्वांगसम का मतलब है दोनों ही दोनों की माप बराबर होनी चाहिए तभी सर्वांगसम होंगे। अगर एक 70 है तो दूसरा भी हमारा कितना होगा, 70 ही होगा। तो यहाँ पे माप कितनी आनी चाहिए दूसरे की, वो भी 70 डिग्री ही आनी चाहिए। अब यहाँ पे लिखा है जब हम कोण ए बराबर कोण बी लिखते हैं तो हमारा वास्तव में अर्थ क्या होता है, तो वास्तव में जो हमारा अर्थ होता है वो होता है एम कोण ए is equal to M कोण बी, ये हमारा वास्तव में अर्थ होता है। अब एम का मतलब होता है मेजरमेंट या ठीक है, इसका मेजर कितना है। तो इस तरीके से हमारा पहला वाला पूरा पूरा क्वेश्चन समाप्त हो जाता है। अब हम करते हैं अपना दूसरा वाला क्वेश्चन। तो दूसरा क्वेश्चन है वास्तविक जीवन से संबंधित सर्वांगसम आकारों के कोई दो उदाहरण दो। तो हमको ऐसे दो उदाहरण बताने हैं जो हमारे वास्तविक जीवन से संबंधित हों। जैसे कि हमारे आंसर क्या हो जाएंगे, पहला आंसर हो जाएगा दो फुटबॉल जो कि हमारे सेम साइज की होंगी, ये दो जो क्या हैं वो हमारी फुटबॉल है, ठीक है, इस तरीके से मैंने बना दिया फुटबॉल, हालांकि ऐसी नहीं होती है। और दो फुटबॉल है सेम होंगी, सेम आकार की होंगी, सेम उनका परिधि होगी, सेम उनकी त्रिज्या होगी, तो दोनों ही फुटबॉल हमारी क्या हो जाएंगी, सर्वांग सम हो जाएंगी। दो अध्यापिका की मेज, भाई एक स्कूल में सभी जो फर्नीचर होते हैं सेम साइज के बनवाए जाते हैं, हमारे घर के दरवाजे भी मोस्टली सारे दरवाजे सेम साइज के होते हैं। आप कुछ भी उदाहरण दे सकते हो, दो सेम पेन, दो सेम मोबाइल, या कुछ भी आप उदाहरण दे सकते हो जो हमारे वास्तविक जीवन से संबंधित होते हैं। तो पहला उदाहरण हो गया दो फुटबॉल और दूसरा उदाहरण हो गया दो अध्यापिका की मेज। ठीक है, तो भाई अब चलते हैं हम अपने तीसरे वाले क्वेश्चन पे। ये है हमारा तीसरा वाला क्वेश्चन। ये कह रहा है यदि सुमेलन ए बी सी, ठीक है, इस तरीके से हमारा एरो दिया गया है एफ ई डी के अंतर्गत त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज एफ ई डी जो है सर्वांगसम है, तो त्रिभुजों के सभी संगत भागों को लिखिए। ठीक है, तो इन्होंने क्या बता दिया, हमारे दो त्रिभुज हैं। मान लो एक त्रिभुज हमारा ये है ए बी और सी, ठीक है, और दूसरा जो त्रिभुज है वो हमारा क्या है, वो है हमारा एफ, ठीक है, और इधर ऐसे कर देते हैं ई एफ और डी। ठीक है, ये कह लो इन्होंने एफ ई डी बोला है तो इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं एफ ई डी, ठीक है, और ए बी सी है तो ए बी सी, इस तरीके से हमने कर लिया है, ये हो गया। अब हमको क्या, हमने ये जो त्रिभुज बनाए हैं, इन्होंने कहा था कि दो दोनों त्रिभुजों के सर्वांगसम भागों को लिखिए। ठीक है, तो हमने क्या किया है, ए हमारा इसका शीर्ष ये है, इसका शीर्ष ये है, ठीक है, तो इसके ये जो भाग हो गए हैं ये समान हो गए। ठीक है, तो सी वाला पॉइंट जो है वो हमारे किसके बराबर हो जाएगा, वो हो जाएगा हमारे ई के, और बी वाला जो पॉइंट है वो किसके बराबर हो जाएगा, डी के। ठीक है, इस तरीके से हो गया। अब हम इसको कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले तो हम यही बता देते हैं, इन्होंने जो दिया है वही हम लिख देंगे। दिया हमको क्या है, त्रिभुज ए बी सी जो है वो सर्वांगसम है त्रिभुज एफ ई डी के। ठीक है, ये हो गया। तो यहाँ पे हम आपको एक चीज़ बता देते हैं, जैसे कि ए जो है, ए इसका पहले है, इसमें एफ पहले है, तो ए और एफ को बराबर किया था हमने, इधर बी था सेकंड, इधर ई है सेकंड, तो बी और ई बराबर होना चाहिए, मतलब बी जो है वो हमारा डी के बराबर नहीं होगा, बी जो है किसके बराबर होगा, ई के बराबर होगा। ये वाला जो रास्ता था वो हमारा गलत हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से नहीं करेंगे, सॉरी मुझसे मिस्टेक हो गई थी। तो अब हम कैसे करना है आपको क्लियर हो गया होगा। और लास्ट वाला सी है तो सी वाला पॉइंट जो है वो डी के बराबर होगा, मतलब सी वाला जो है वो हमारा डी के बराबर होगा। अब आपको क्लियर हो गया होगा, इसका ए इसके बराबर, इसका बी इसके बराबर, इसका सी इसके बराबर होगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमने किया। अब हमको सारे जो भाग हैं सर्वांगसम वो लिखने हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज के सभी सर्वांग सम भाग, ठीक है। हो जाता है कभी-कभी छोटी-छोटी मिस्टेक्स हो जाती हैं, फिर बाद में जब क्वेश्चन सॉल्व करने लगते हैं तो हमें रियलाइज़ होता है कि हमने गलती कहाँ पे की है। तो हमको हर जो सारे पॉइंट्स होते हैं वो क्लियर होने चाहिए, ठीक है। और अगर हम जैसे कि हमसे जो अभी गलती हुई है, अगर ये पॉइंट यहाँ पे नहीं निकल के आता, ये अगर मुझसे ये गलती ना होती तो ये जो मैंने आपको पॉइंट्स क्लियर किए हैं ये आपको पॉइंट नहीं क्लियर हो पाता। बढ़िया ही रहा कि ये मुझसे गलती हुई और ये जो गलती की है वो अब आप कभी गलती नहीं करेंगे, ठीक है। तो पहला हम लिख लेते हैं, तो हमारा ए वाला किसके बराबर था, एफ के बराबर था, तो हम यहाँ पे लिख देंगे कोण ए बराबर कोण एफ। दूसरा लिख लेते हैं, जो बी वाला जो है वो हमारा ई के बराबर था, तो लिख देंगे कोण बी बराबर कोण ई। तीसरा वाला जो था वो हमारा कोण सी था, जो कि बराबर होगा कोण किसके, कोण सी हमारे डी के बराबर था, तो कोण डी के बराबर लिख देंगे, ठीक है। अब हम करेंगे फोर्थ वाला कर, फिर करेंगे फिफ्थ वाला। फोर्थ वाले में हमारा क्या हो जाएगा, ए बी, ठीक है। यहाँ का ए बी किसके बराबर होगा, एफ ई के बराबर। यहाँ के दो ले रहे हैं तो इधर भी शुरुआत के दो लेंगे, मतलब रेखा ए बी जो है वो हमारा किसके बराबर होगी, ए ए बी रेखा जो है एफ ई के बराबर होगी, ठीक है। चाहे तो आप चित्र को देखो या ना देखो, आप यहाँ से भी डायरेक्ट लिख सकते हो। जैसे बी सी लेंगे तो इधर का ई डी लेंगे, तो हम यहाँ पे लिख देंगे एक रेखा बी बी सी बराबर रेखा ई डी, ठीक है। अब हम अपना सिक्स वाला लिख लेंगे। अब हम ए सी लिखो चाहे सी ए लिखो, ठीक है। अगर सी ए लिख रहे हो तो डी एफ लिखेंगे, अगर ए सी लिख रहे हो तो एफ डी लिखेंगे। तो हम यहाँ पे लिखने वाले हैं ए सी, ठीक है। रेखा ए सी बराबर एफ डी, रेखा एफ डी, ठीक है। इस तरीके से सारे इसके सारे सर्वांगसम भागों को हमने लिख लिया और क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया है। तो तीसरा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। अब करते हैं अपना फोर्थ वाला क्वेश्चन। फोर्थ वाले क्वेश्चन को कराने से पहले हम आपको बता दें, अगर आपको हमारी ये handwritten notes चाहिए तो इसको इसके लिए आपको प्ले स्टोर से हमारे ऐप Jojas Study को डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन जो है वो कह रहा है, यदि त्रिभुज डी ई एफ सर्वांगसम है त्रिभुज B C E B C A के, तो हमको त्रिभुज बी सी ए के उन भागों को लिखना है जो निम्न के संगत हो। मतलब ये जो हमें त्रिभुज दो दिए होंगे उनके संगत भागों को लिखना होगा। जैसे कि हमने यहाँ पे ये जो लिखे थे इसका संगत ये है, या कह लो इसका संगत ये है, इस तरीके से खुद से ही लिखा था। अब इन्होंने हमको दे दिया है, अब हमको ही लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो हम क्या कर लेंगे, डायग्राम बना लेते हैं। हमको बनाना है दो त्रिभुज, ठीक है। तो दो त्रिभुज बना लेते हैं। एक त्रिभुज हमारा ये रहा ठीक है, और दूसरा त्रिभुज हमारा ये रहा। दोनों ही हमारे सर्वांगसम त्रिभुज हैं। एक का नाम है डी ई एफ और दूसरे का नाम क्या था, बी सी ए। ठीक है, तो बी सी बी सी ए। ठीक है, तो डी वाला किसके बराबर हो जाएगा, बी के बराबर। तो डी वाला जो है हम दूसरे पेन से बना देते हैं, डी वाला जो है वो बी के बराबर हो गया। ठीक है, ई वाला सी के बराबर, ई जो है ये जो है वो हमारा सी के बराबर हो जाएगा। ठीक है, और एफ वाला ए के बराबर हो जाएगा, तो एफ कहाँ है, ये है, एफ वाला जो है वो ए के बराबर हो जाएगा, इस तरीके से। ठीक है, अब हमें इसी के संगत जो है सारे लिख देना है, तो हम यहाँ पे चूंकि लिख देंगे हमारा त्रिभुज डी ई एफ जो है सर्वांगसम है त्रिभुज बी सी ए के। ठीक है, तो हमको पहला दिया गया था कोण ई, ओहो कोण ई, दूसरा दिया गया था कोण ई एफ, रेखा ई एफ, तीसरा दिया गया था हमको कोण एफ, चौथा दिया गया है हमको रेखा डी एफ। ठीक है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमने नोट डाउन कर ली हैं। अब हम अपना आंसर लिखेंगे। जैसे कोण ई जो है इसके बराबर क्या था हमारा, कोण सी था, तो हम यहाँ पे इसके संगत लिख देंगे कोण सी। ठीक है, संगत के लिए हम ये ये सिंबल भी बनाते हैं, आप चाहें तो ये सिंबल भी बना सकते हो इस तरीके से। ठीक है, आपकी मर्जी है, चाहे तो चाहे ऐसे कर लो चाहे वैसे कर लो, बराबर भी लिख सकते हो। ठीक है, आपकी मर्जी है। ये हो गया। अब हम करेंगे ई रेखा ई एफ है, तो ई एफ हमारी ये है। ठीक है, ई एफ हमारी, चाहे तो आप इसमें भी देख सकते हो, ई एफ के संगत क्या हो जाएगा, सी ए हो जाएगा। चाहे तो ऐसे देख लो, चाहे ई एफ ये है, ठीक है, चाहे और ये हमारा इसमें कर लो। ठीक है, तो हमारा ई एफ के संगत हो जाएगा सी ए। ठीक है, फिर एफ है तो एफ तीसरा है इधर से, इधर से भी हमारा एफ, चाहे तो इन दोनों कोणों से देख लो, चाहे तो ऐसे हमने जो मिलाया था यहाँ से देख लो। ठीक है, डी एफ, डी और एफ तो हमारा हो जाएगा बी ए। ठीक है, बी ए। ठीक है, इस तरीके से हमारी क्लास जो है पूरी हो जाती है। क्लास अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे।